जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास इलेवेंथ का 3.1 का question number one. Find the radian measures corresponding to the following degree measures. Question number one में जो भी हमें एंगल हैं वो डिग्री मेजर में दिए गए हैं, इनको चेंज करना है हमें रेडियन मेजर में। सो यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ करेंगे जो होता है आर मीन्स रेडियन, जो इक्वल होता है pi upon one eighty into D. Degree measure जो भी हमारी वैल्यू है ये डिग्री मेजर की, इसे यहाँ पर पुट कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे तो ये वैल्यू रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगी। सो यहाँ पर सबसे पहले पाई एज इट इज़ रहेगा, डेनोमिनेटर में 180 रहेगा, जो ये डी है इसके लिए वैल्यू दी गई है 25, तो इसे यहाँ पर पुट कर देंगे। अब ये जो 25 है और 180 है, इन दोनों को कैंसिल कर सकते हैं 5 से, तो यहाँ पर 5 और नीचे 36 आ जाएगा। यहाँ ऊपर और नीचे 5 से कैंसिल किया, अब वैल्यू बची है pi upon thirty six into five, तो फाइव वन ज़ा फाइव पाई अपॉन में थर्टी सिक्स। जो भी ये ट्वेंटी फाइव डिग्री है इसको रेडियन में चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा five pi upon thirty six. ये हो गया हमारा आंसर। अब करेंगे पार्ट टू। जो फॉर्मूला हमने यहाँ पर यूज़ किया है वही फॉर्मूला हम यहाँ पर भी यूज़ करेंगे। एक छोटी सी चीज़ यहाँ पर अलग दी गई है सेकंड पार्ट में, जो हमें दिया गया है minus forty seven degree of thirty minutes दिए गए हैं। थर्टी मिनट्स को डिग्री में चेंज करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे, थर्टी अपॉन सिक्सटी डिग्री में चेंज करने पर आएगा वन अपॉन टू। सो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, minus forty seven one upon two degree, ये एंगल हो जाएगा हमारा जब हम थर्टी मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे। अब यहाँ पे ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है तो यहाँ पर माइनस एज इट इज़ आएगा, टू को फोर्टी सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे और प्लस वन कर देंगे तो ऊपर आएगा नाइन्टी फाइव और डेनोमिनेटर आएगा टू। जो भी ये मिक्स्ड फ्रैक्शन था हमने इसे फ्रैक्शन में चेंज कर दिया है। ये हमारी डिग्री की वैल्यू हमें मिल गई है। अब इस फॉर्मूला को अप्लाई कर देंगे, R equal to pi upon one eighty into D. Value है नाइन्टी फाइव अपॉन टू, तो यहाँ पर पुट कर देंगे। आप देख सकते हो वन एट टू वन एट्टी और नाइन्टी फाइव को फाइव से कैंसिल किया जा सकता है, तो ये हो जाएगा five upon thirty six into minus nineteen upon two. तो मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन पाई, थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू।
जो हमारी ये वैल्यू डिग्री में दी गई है, इसको जब हम रेडियन में लेके जाएंगे तो हमें आंसर मिलेगा minus nineteen pi upon seventy two. अब करेंगे पार्ट थ्री। इसमें टू फोर्टी डिग्री को रेडियन में चेंज करना है तो यहाँ पर फॉर्मूला लिख लेंगे R equal to pi upon one eighty into D. अब इसमें वैल्यूज़ पुट कर देंगे, pi upon one eighty into two forty, जो भी एंगल की वैल्यू दी गई है उसे यहाँ पर पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और एटीन और ट्वेंटी फोर छः से कैंसिल हो जाएंगे। जो भी वैल्यूज़ बची हैं उनको लिखेंगे, फोर वन ज़ा फोर पाई एंड यहाँ पर थ्री। टू फोर्टी डिग्री को रेडियन में चेंज करेंगे तो आ जाएगा फोर पाई अपॉन थ्री। अब करेंगे पार्ट फोर। इसमें फाइव ट्वेंटी डिग्री को चेंज करना है रेडियन में। सो जो भी ये डी है इसकी जगह पर वैल्यू पुट करेंगे तो pi upon one eighty into five twenty, zero से ज़ीरो कैंसिल होगा, टू से एटीन और फिफ्टी टू को कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर नाइन और यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। तो ट्वेंटी सिक्स वन ज़ा twenty six pi and nine one ज़ा नाइन। ये हो गया फोर्थ पार्ट का आंसर। फाइव ट्वेंटी डिग्री को रेडियन में चेंज करने पर ये हो गया हमारा आंसर। अब करेंगे question number two. Find the degree measures corresponding to the following. यहाँ पर हमें एंगल रेडियन में दिया गया है, उसको डिग्री में कन्वर्ट करना है। तो पार्ट वन के लिए सबसे पहले फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला में आ जाएगा D equal to one eighty upon pi into R, R यानी कि रेडियन। जो भी हमारा ये आर है इसकी जगह पर जो भी एंगल की वैल्यू रेडियन में हमें गिवन है वो पुट करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। और जो ये पाई है उसकी जगह पर यूज़ करना है बाईस बटे सात। देखो पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, लेकिन यहाँ पर है वन अपॉन पाई, तो ये हो जाएगा सात बटे बाईस, क्योंकि वन अपॉन में पाई है। ओके, उसकी जगह पर यूज़ करना है बाईस बटे सात। सो वैल्यू पुट करते हैं एक सौ अस्सी। अब पाई डेनोमिनेटर में है, जब भी पाई की वैल्यू डेनोमिनेटर में होती है, वैसे पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, लेकिन वन अपॉन पाई में पाई की वैल्यू हो जाती है सात बटे बाईस। अगर डेनोमिनेटर में पाई है तो इसकी वैल्यू सात बटे बाईस इसी अब वन एटी में मल्टीप्लाई कर देंगे, सो यहाँ पर आ जाएगा सात बटे बाईस। इसके बाद मल्टीप्लाई होगा आर, आर की वैल्यू है इलेवन अपॉन सिक्सटीन। यहाँ पर जो भी वैल्यूज़ कैंसिल हो सकती हैं उनको कैंसिल कर दो। ग्यारह से बाईस को कैंसिल कर देंगे तो ये टू हो जाएगा। इसके बाद फोर से वन एटी को और सिक्सटीन को कैंसिल कर सकते हैं। जो भी वैल्यू बची है उनको मल्टीप्लाई कर लेंगे। फोर्टी फाइव इंटू सेवन ये हो जाएगा थ्री फिफ्टीन और फोर टू ज़ा एट। आंसर हमारा जो भी डिग्री में आया है वो फ्रैक्शन में है। फ्रैक्शन में नहीं लिख सकते तो क्या करेंगे, तीन सौ पंद्रह को आठ से डिवाइड करेंगे। देखो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ बचा सेवन, उतारा फाइव, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, फाइव में से टू को माइनस किया तो यहाँ पर आया थ्री। अब आठ से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर में आठ से छोटी वैल्यू बची है तो जो भी ये आया है ये हो जाएगा थर्टी नाइन डिग्री। लेकिन अभी कैलकुलेशन कंप्लीट नहीं हुई है। जो भी हमारा ये थ्री बचा है, ये जो थ्री बचा है इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मिनट्स में इसका आंसर फाइंड करेंगे, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा वन एटी। अब जो भी हमारा ये वन एटी आया है इसको भी डिवाइड करेंगे एट से, तो यहाँ पर एट लिखेंगे तो एट टू ज़ा सिक्सटीन बचेगा दो, उसके बाद यहाँ पर ज़ीरो लगा देंगे, फिर से एट टू ज़ा सिक्सटीन, दस में से छः गया तो यहाँ पर चार, यहाँ रिमाइंडर में बचेगा चार। तो देखो यहाँ पर ट्वेंटी टू है, ये हो जाएगी मिनट्स, तो यहाँ मिनट्स लिख देंगे। Okay, thirty nine degree twenty two minutes, minutes के लिए यहाँ पर एक छोटा सा ये मार्क लगा देना है। अब यहाँ पर ये जो फोर है ये आठ से छोटा है, फोर को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी से और इसको सेकंड में चेंज कर देंगे तो ये हो जाएगा टू फोर्टी। अब ये टू फोर्टी है, इसको डिवाइड करेंगे एट से। देखो यहाँ भी एट से, यहाँ भी एट से और यहाँ भी एट से, तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और जो ये ज़ीरो है ये ऊपर चला जाएगा, रिमाइंडर में बचेगा हमारा ज़ीरो। एक ज़ीरो यहाँ पे जो बची है पीछे यहाँ पर इसको लगा देंगे। यहाँ पर कैलकुलेशन कंप्लीट हुई, thirty nine degree twenty two minutes and thirty seconds. Okay, ये हो गया आंसर। अगर हम इलेवन अपॉन सिक्सटीन रेडियन को डिग्री में चेंज करेंगे तो ये मिलेगा हमें आंसर। अब करेंगे पार्ट टू।
इसमें माइनस फोर रेडियन दिया गया है, इसको डिग्री में चेंज करने के लिए ये फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। यहाँ पर वैल्यूज़ पुट करेंगे। 180 डेनोमिनेटर में जो पाई है उसकी वैल्यू हो जाएगी seven upon twenty two. R की वैल्यू यहाँ पर दी गई है माइनस फोर, तो बाईस और चार को दो से कैंसिल कर सकते हैं, ये दो से कैंसिल कर दिया तो यहाँ पर बचेगा वन एटी इंटू सेवन, तो ये हो जाएगा बारह सौ साठ और minus two as it is और यहाँ पर इलेवन एज इट इज़. अब बारह सौ साठ इंटू माइनस टू ये होगा पच्चीस सौ बीस अपॉन इलेवन। तो ये जो आंसर मिला है ये फ्रैक्शन में मिला है, तो इसकी डिवीज़न करेंगे, पच्चीस सौ बीस को ग्यारह से डिवाइड करेंगे यहाँ पर, तो इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू बचेगा थ्री, दो नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टी टू। इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू बचेगा टेन, फिर से ज़ीरो नीचे ले लेंगे। अब इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, तो यहाँ रिमाइंडर होगा हमारा वन। यहाँ पर रिमाइंडर में इलेवन से छोटी वैल्यू आई है, यानी कि जो डिग्री में आंसर है हमारा टू टू नाइन डिग्री तो आ जाएगा। अब जो ये वन बचा है इसको कन्वर्ट करेंगे मिनट्स में, इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी से, वन को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करने पर सिक्सटी होगा। अब सिक्सटी को डिवाइड करेंगे फिर से इलेवन से, तो इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, रिमाइंडर में बचेगा पाँच। यहाँ पर इलेवन से छोटी वैल्यू मिली है हमें, यानी कि ये मिनट्स हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव मिनट। अब जो ये रिमाइंडर में है फाइव, इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए, तो फाइव इंटू सिक्सटी हो जाएगा थ्री हंड्रेड। थ्री हंड्रेड को फिर से इलेवन से मल्टीप्लाई कर, सॉरी डिवाइड करेंगे, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, यहाँ पर बचा एट, ये ज़ीरो नीचे ले लेंगे, इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, रिमाइंडर होगा हमारा थ्री। सेकंड में चेंज करेंगे तो दो टू डिजिट में आंसर हमें मिल गया है। इसके बाद भी रिमाइंडर बचता है तो उसे इग्नोर कर देना है। यहाँ पर हमें ट्वेंटी सेवन सेकेंड्स मिल जाते हैं। सेकंड के लिए निशान लगाएंगे, जो भी ये हमारा माइनस फोर है रेडियन में, इसको डिग्री में चेंज करेंगे तो आंसर आएगा two two nine degree five minutes and twenty seven seconds. ये जो आंसर है ये अप्रोच में होगा, सॉरी अप्रॉक्स में होगा, इसको यहाँ पर लिखना पड़ेगा।
ये जो आंसर है ये अप्रॉक्स में होगा। अगर हमारा ये डिवीज़न एग्जैक्ट हो जाता तो ये एग्जैक्ट आंसर होता, लेकिन अब ये अप्रॉक्स में है तो ये भी मेंशन करना है। आप करेंगे पार्ट थ्री। इसमें five upon three, five pi upon three radian, इसको हम डिग्री में चेंज करेंगे डी के फॉर्मूले से, D equal to one eighty upon pi into R. इसमें वैल्यू पुट करेंगे, one eighty upon pi into R की जगह पर आ जाएगा, आर की जगह पर आ जाएगा फाइव पाई अपॉन थ्री। यहाँ पर पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, थ्री से वन एटी को कैंसिल करेंगे सिक्सटी आ जाएगा। जो भी वैल्यू कैंसिल होती थी हमने कर दी। अब बची हुई वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देंगे, sixty into five three hundred degree. अब करेंगे पार्ट फोर। इसमें दिया है seven pi upon six, R की जगह पर पुट कर देंगे seven pi upon six, pi से पाई को कैंसिल कर देंगे, सिक्स से वन एटी को कैंसिल कर देंगे। अब thirty into seven two one zero degree. अब करेंगे question number three. A wheel makes three sixty revolution in one minute. Through how many radians does it turn in one second? एक पहिया है जो एक मिनट में 360 रेवोल्यूशन करता है, 360 चक्कर लगाता है। हमें बताना है एक सेकंड में वो कितने रेडियन कवर करेगा। सो सॉल्यूशन में लिखेंगे number of revolution in one minute. एक मिनट में कितने चक्कर लगाता है ये गिवन है 360। अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट में हमें फाइंड करना है number of revolution in one second. एक मिनट में 360 चक्कर लगाता है, लेकिन हमें तो एक सेकंड से मतलब है एक सेकंड में कितने चक्कर लगाएगा। तो जो भी हमारा एक मिनट में चक्कर लगाता है 360, इसको डिवाइड कर देंगे वन मिनट से। एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, हमें सेकंड में आंसर फाइंड करना है तो यहाँ पर सेकंड की वैल्यू रखी जाएगी जो कि एक मिनट में होती है 60। अब 60 यहाँ पर लिखेंगे, इन दोनों को कट करेंगे तो यहाँ पर आंसर आएगा हमारा सिक्स। ओके, कैंसिल करने पर सिक्स आएगा। एक सेकंड में चक्कर लगाते हैं छः। इससे नेक्स्ट पॉइंट में पता करना है angle cover in one revolution. एक चक्कर लगाने में टोटल कितना एंगल कवर होता है। कोई भी एक पहिया है वो पूरा चक्कर लगाने में कन्वर्ट करता है 360 डिग्री। अगर इसको रेडियन में लिखेंगे तो होगा टू पाई। कोई भी एक पहिया पूरा एक चक्कर करने में या तो 360 डिग्री लगाएगा या फिर टू पाई वो कवर कर लेता है। अब बात आती है एंगल कवर इन, यहाँ पे डैश दिया है रेवोल्यूशंस, एक सेकंड में छः चक्कर लगाता है। ये देखो, तो छः चक्कर में कितने रेडियंस कवर करेगा, तो यहाँ पर सिक्स इंटू कितने रेडियन कवर करता है, टू पाई, तो छः से मल्टीप्लाई कर देंगे, six into two pi equal to twelve pi. जो भी पहिया है वो एक सेकंड में बारह पाई रेडियन कवर करता है। तो सबसे पहले जितने भी चक्कर एक मिनट में लगाता है वो हमें पता ही थे। एक सेकंड में कितने चक्कर लगाता है, छः चक्कर हमने पता कर लिए। उसके बाद एक रेवोल्यूशन में 360 डिग्री एंगल कवर करता है जो इक्वल होता है टू पाई के। रेडियन में हमें पता करना था, इसलिए हमने यहाँ पर टू पाई रखा। ओके, ये टू पाई रखा 360 की जगह। छः चक्कर टोटल लगाता है, एक चक्कर लगाने में टू पाई रेडियन कवर करता है, तो छः चक्कर लगाने में कितने रेडियन कवर करेगा, छः से टू पाई को मल्टीप्लाई कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।